अटिटी प्लाटफॉर्म पर कुछछ फिल्में ऐसी हैं, जो रियल क्राइम पर अधारित हैं इन फिल्मों को देखकर आप भी एक बार ज़रूर सोचेंगे कि ऐसा भी क्या हो सकता है यह फिल्म में रियल क्राइम पर ही बनी हैven जिहां रियल क्राइम पर बनी फिल्मों को देखना बहुत से लोगों को पसंद होता है। ओडिटी पर इन फिल्मों को आप कहीं बार देख सकते हैं। जिहां सेक्टर 36 इस साल कुछ दिन पहले यानी 13 सितंबर को नेट्फ्रिक्स ने ये फिल्म रिलीस की थी। विक्रांथ मैसी और दीपक डॉब्रियाल स्टारर ये फिल्म नीठारा में हुई हत्या पर अधारित है। जिहां इस फिल्म को लोग काफी पसंद कर रहे हैं। तो वही इस लिस्ट में दूसरा नाम है रमन रागव 2.0 का। नवाजुदीन सिद्धिकी और विक्री कौशल स्टारर इस फिल्म को जी 5 पर देखा जा सकता है। बताया जाता है कि ये फिल्म रियल साइको किलर की लाइफ पर बनी हुई है। वहीं आगे इस लिस्ट में तीसरा नाम है तलवार का। इर्फान खान के शांदार अभिने से सजी इस फिल्म में रियल लाइफ मर्डर केस दिखाया गया है। नौइडा में हुए आरुशी हत्यकांड की कहानी पर अधारित ये फिल्म आप होड स्टार पर देख सकते हैं। वहीं आगे इस लिस्ट में चौथा नाम है नो वन किल्ड जैसिका। नो वन किल्ड जैसिका, रानी मुखर जी और विध्याबालन स्टार इस फिल्म को नेट्फिक्स पर देखा जा सकता है। फिल्म की कहानी जैसिका लाल की सची कहानी पर बनी हुई है जिसे लोगों ने खाफी पसंद किया था। वहीं आगे इस लिस्ट में पाँचवे नमबर पर है डेली क्राइम। शेफाली शा स्टार इस फिल्म को आप नेट्फिक्स पर देख सकते हैं। ये फिल्म साल 2012 में हुए निर्भ्या, रेप और हत्याकान पर बनी हुई है। आगे इस लिस्ट में छटे नमबर पर है मैं और चालर्स का। सीरियल किलर चालर शोबराज के ओपर ये फिल्म बनाए गई थी। इसमें रंडीब हुड़ा लीड ड्रोल में नज़र आये थे। ये फिल्म डिजनी प्लस होट स्टार पर देखी जा सकती है। वहीं इस लिस्ट में सात्वा और आखरी नाम है स्पेशल आप्स का। केके मैनन स्टार इस फिल्म में एक रो एजेंट हेमन सिंग की कहानी दिखाई गई जो अपनी टीम के साथ आतंगवादी हमलों का पता करते हैं। इसमें केके मैनन का काम काफी काबले तारीफ है। ये फिल्म डिजनी प्लस होट स्टार पर अविलिबर है। वेल ये थे कुछ नाम जिन्हें आप OTT पर असानी से देख सकते हैं। इनसे जुड़े या फिल्मों की बारे में आपको पता हो तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करकर जरूर बताएं। और ऐसी ही मोर इंटरेस्टिंग निवस प्रेट के लिए हमारे चैनल मायापुरी कट को सब्सक्राइब करना बिलकुर ना भूले। और आपको प्रेस प्रेस बेल आइकन।